ना बंसी बाइ जमीन तो नहीं बेच देख भाइ जन्यराएं अब तो खेती में नहीं हो रहे इस जमीन पर अरे तो क्या होगा बंसी धेरे धेरे बुड़ापा आ रहा है और ये सब काम जो है न वो सारा गजंदर ही देखता है कुछ थोपना नहीं चाहते हैं दोनों हमारे जिगर के टूड़े और दोनों में बहुत प्यार है और ये फैसला हम उनी लोगों पे छोड़ेगे जी प्रणाम गजंदर भीया नमस्ते और आशुतोष कैसे हो बस भड़िया एकदाव अच्छे हैं बस हफ्ते दो हफ्ते की बात है सर्टिफिकेट मिल जाएंगे और फिर नौकरी के लिए जूता खिसाइज शुरू बढ़िया है अच्छा सुनों कल हम आ रहे हैं कानपूर कुछ ओडर देना है और उसके बाद दो पैर को तुमसे मिलते हैं के फिर कुछ मंगानत नहीं है घर से जी नहीं भीया नहीं और वैसे भी हफ्ते दो हफ्ते में तो घर लोट नहीं है कुछ दिनों के लिए जी जी भाबी और बाबुजी को हमारा प्रणाम कहिएगा और यहीं हुआए बड़ और वहीं है कर जो घचा व कर दोनें निए chi कर दो डज उना। कर दो mm आचितो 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 आचित करमपुर से बड़ा भाई गजेंदर प्रसाद अपनी दुकान के सामान के लिए ओर्डर देने कानपुर आया उसने सोचा कि वो वहाँ पढ़ाई कर रहा है अपने छोटे भाई आशुतोष से भी मिलने जाएगा गजेंदर जब आशुतोष के घर पहुँचा तो उसने आशुतोष को मरा हुआ पाया मामले की तहकीकाट शुरू कर दी गई अब इस हादसे से जुड़ी कई अजीबो गरीब और चौकाने वाली हकीकत सामने आने वाली थी हमने घू और बार सट्ष काने अच्ट कि अ रहुआं और सथने मारे उनका फारा स्टोष स्थे अंतर अब मिकैल्त के घर ऊमारा बाहर्त कि अजय से मुझे कुछ नहीं पता है, साब. मैंने ना तो कोई चीक सुनी और ना हीं कोई शोर. इस बारे में मुझे कुछ नहीं वालिब, साब. और सार, हम यां पासी में रहते हैं. ना हमने कुछ अजीब देखा हैं, और ना अजीब क porch आसे भी सुना हैं. और सर कोई स्मेल भी नहीं आई है चेहरा बुरी तरह से चला दिया गया लेकिन घर के अंदर ही है दारों की बॉटल चखना और तिन तिन ग्लास ताजय को बात यह है कि घर में इतना बड़ा कांड हो गया और आज पड़ास में किसी को ख़बर ने लगी यह ज़िए घर हमारे रिष्टार का है सर पिछले दो साल से आशितोष यहां किराए पर रह रहा है पढ़ रहा था यहां पर सारी वह से ताव लोग करमपूर के रहने वाले अशितोष अकेला रहता था है यहां पर एक शराब की बड़ल है तीन गिलास है इसका मतलब है कि केला नहीं था उसके साथ दो लोग और थे और जहरा इसेट से बुरी तरह से जला दिया गया है हरा नहीं इस बात कि है कि उसकी चीख फुकार आस पड़ास में किसीने नहीं सुने कि कल शाम को बात हुई थी सर उससे सब ठीक था यह उमर थी कि उसके जाने की सर आशितोष अचेरा बुरी तरह से बिगाड़ दिया है लेकिन मौत इसीट से जलने के वज़ा से नहीं हुई है यही काराने कि चिखने चिलाने के कोई आवाज नहीं है क्या वज़ा हो सकती है खुन में अलकोहिल के साथ किसी जानलेवाद चीज क्यांस पाए गया है और विंड शुद्ष को हो सकता वह सकता है अशुतोस के पिता आचुके अर अशुतोस का फोन अभी बंग दें एक काम करो उसके फोन रिकाइड निकलवाद 012 यह तो कि पीन कोड लगता है शाथ 208012 यह पीन कोड तो जवाहर नंगर लाकेता है पता करओ जवाहर नंगर इंनाके में एसिट की कितने दुगाने, पक्काई एसिट वहीं से करिदा गया, सबूर्ट पोस्ट मॉर्टम रिपोर्ट के इस साफ से आसी तोश को पहले चांद लिवा ने शिली दवाई पलाई गई शायद शराबें खुलकर, उसके बाद उसे गलाग उटकर मारा गया और फिर दजाब डालकर उसका चेहरा बुरी तरह से चला दिया गया इसका मतलब कोई तो है जो सिर्फ उसे मारना नहीं चाहता था बलके तुश्मनी निकाल ला था हमारा बेटा बहुत ही शरीफ लड़का था बीकॉम की परिक्षा उसने पास कर ले थी मार्क शीट का इंतजार कर रहा था लेकिन फिर भी कोई तो था जो उससे नफरत करता था जो दोस्त की तरह रात को उसकी घर पर आया क्योंकि हमें उसके घर पर एक शराब की बोटल और तीन गिलास मिले मतलब आशुतोर शाकेला नहीं था उसके साथÁ दो लोग और थे सर आशुतोش की किसी दोस्त के साथ को लडा़ी थी नई सर आप बता सकते हैं उसके ऐसे कौन से दोस्तंगिने वो शाम को घर पर बुलाता हो मतलब इनके साथ वो शराब पीता हो अबने दो उसके कॉलेज के तीन दुस्तों के बारे में सुनाया बस। कौन है वो नाम जानते हैं पुन के? आज सर। हरीश संजू और रवी सर। ये तीनों उसके साथ कॉलेज में पढ़ते थे सर। अब पस्टियर में उसके हॉस्टिल के रूम मेट भी तेतीने। हरीश, रवी और संजू आशितोष के भाई गजेंदर परसाथ के वारे में पता करो। करेंपूर के खबरियों काम पे लगा दिया साथ। और आशितोष के फोन रिकॉर्ड से निकलवा। दो पहर तक हमारे हाथ में होगी। ठेक है। हरीश भी थार्ड येर बीकॉम का एस्टूडेंट है। आशुतोष उसके क्लास में ही पढ़ता है। वह उसका नंबर चाहिए। जी। कैना है। या प्लीज। उसका नंबर है। इसका नंबर है। ट्रिपल फोर। फाइव सिक्स सेवन। ड्रेक स्टूड़ें। रवी और संजुु। उसका नंबर है। मतलब संजै सिंह भी उसके क्लास में है। उन डॉनों के नंबर पितीजी। जी। रवी का नंबर है। ट्रिपल फोर। वन टू ठू थी। 654 और संजेज सिंह का है 444-748-452 452 थाक्य। साथ, रवी, हरीश और संजू, ये तीनों दोस्त आशुतोस से लगतार टॉच में थे और रिकॉर्ड्स में कोई बात कट की? यस साथ, एक नंबर है, 444-98789 इस नंबर से आशुतोस को तीन कॉल साय थे पहला कॉल 11 अपरिल को, और बाद में 13 अपरिल को दो और कॉल्स आये थे फिलाल तो ये नंबर बंद है, लेकिन पिछले महिने के कॉल रिकॉर्स के हिसाब से भी इस नंबर से आशुतोस को लगतार कॉल्स आते रहे इसका नंबर है ये? सर्वीस प्रोवाइडर को रिटिल्स भेज़ दिये सा, आज शाम ने तो कल सुबे तक पता चल जाएगा आशुतोस को शराब में जहर मिला कर दिया गए फिर गला गोटकर उसे मारा गया उसके बाद उसके चेहरे पर तेजाब डालकर उसका चेहरा पूरी तरह से जला दिया गए अब तुम तीनों मुझे ये बताओ कि तेरा अपरैल की रात को उसके साथ कौन-कौन था? मैं तो नहीं था नहीं सर, मैं भी नहीं था सर, मैं भी नहीं था सर कौन था, कौन नहीं था ये तो पता चल जाएगा लेकिन एक बात याद रखना तुम तीनों मेंसे अगर किसी ने छूट बोला या कुछ भी छुपाने की कोशिश की तो याद रखना तुम तीनों बहुत बड़ी मसीबत में पढ़ने वाले हो सर आशुतोष हम सब का बहुत अच्छा दोस्ता आशुतोष गर में शिप्ट हुआ उससे पहले हम लोग सब हॉस्टिल में रूमेट्स थे यकीन कीजे सर हम लोग उसके साथ ऐसा करने का सपने में भी नहीं सोच सकते कौन सो सकता है आशुतोष के साथ ऐसा करने की सपने में कौन सो सकता है सर हमें इस बारे में बिल्कुल भी आइडिया नहीं है सर हमारी दोस्ती से सर्फ कॉलेज तक ही थी कॉलिज के बाहर उसके क्या लाइफ थी, किससे दोस्ती थी या फिर किसी से दुश्मनी थी तो इसके बारे में हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है, सर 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 उसके दुश्मनी तो नहीं लेकिन उसके प्यार के बारे में मुझे पता है सर उसकी गल्फेंड थी जिससे वो शादी करने वाला था कौन है वो? सर ये तो नहीं बता उसने नाम तो कभी बताया नहीं सर अभी इतना भी क्या पत्नी वरता हो रहे हो बै कि उसका नाम भी जुबान पे नहीं ले पा रहे हो फिकर मत करो यार तुम नाम की बात करेंगे तुमें सामने मिलवा देंगे और फिर नाम भी पूछ लेना अपनी भावी से ओ हो बचपन का प्यार है क्या भाई नहीं यार लेकिन दिल के बहुत करीब है चल्दी शादी करने जा रहे हो उससे सर पता नहीं इस रिष्टे का अशुतोष के मर्डर से कुछ लेना देना है या नहीं लेकिन मुझे याद आया इसलिए मैंने आपको बताया तुम दोनों का मालू है डड़की कौन है नहीं सर मुझे तो नहीं पता नहीं सर हमें तो कभी नहीं पताया उसने इस कतल का कोई सुराग सामने आने का नाम ही नहीं ले रहा था लेकिन ये प्यार वाला एंगल क्या सही दिशा में एक धुनला सा इशारा था क्या ये धुन साफ होने वाली थी क्या इसके पीछे कोई रास्ता था जो सुराग की और ले जाता हो लफड़े का तो कुछ पता नहीं से अश्टोस के परिवार में कुछ परिवार में ऐसा तो कोई लफड़ा नहीं है जो अश्टोस है इसकी मां को गुजरे हुए आट वरस हो गया इसका बाप पिसान है जमीन में इतना ज्यादा पैदावर नहीं होती इसको जो भाई ए गजेन रहे है पैसा इतना ज्याद थो नहीं लेकिन कम भी नहीं है भाई भाई के बीच को एन बन? ऐसा तो कुछ नहीं साब गाउम वाले तो कहते हैं कि दोनों भाई बहुत त्यार करते है कुछ भी हो जख्वाई सार आशितोष की जिंदिगें कोई लड़की होती तो हमको ज़रू मालूम पड़ता सार पर आशितोष ने अपने दोस्ते किसी लड़की का जिकर किया था पता नहीं सार अगर कानपुर में कोई लड़की थी तो भी हमें बताता ज़रूर सर, हमसे और बाबुजी से खुल के बात होती थी सर, वो जानता था सर कि अगर किसी डड़की को पसंद करेगा तो हम लोग मना नहीं करेगा उसको सर. सर. यह पंकर संग्ग को अनै, आप जानते हैं? पंकर संग्ग, आख सर, पंकरज और आशितो उस थे हम पच्पन के दोस्त हैं, सर. हमारे गाहं कर रहने वाला है, पंकरज. हमारे गर दूगर छोड़ के रहता है. पंकर जिंग ने 11 और 13 अपरेल की रात को आशितोष से फोन पर बात की थी 13 अपरेल की रात को इसके फोन की लोकेशन आशितोष के रूम के आसपास ही है और उसके बास से उसका फोन बने यह बोटल तो दुर्गा केमिकल्स की है हम ही लोग उनको सप्लाई करते है फिर वो अपना लेबल लगा के बीचते हैं, एक मिनर यह दिखे यह कहा पड़ता दूगा किनकल्स? यही पास में ही, जौहर नगर में जौहर नगर? पंकर सिंग हाँ, क्या हो आप मिल गया आपको? 12 अपरेल से वो गयब है, उसका फोन भी बंद है हमने करांपूर पुलिस थाने में उसके बारे में शिकायत भी लिखाई थी क्या बोलकर निकला था वो? बोल रहा था कि कांपूर जा रहा हूं, एक दिन में लोटा हूंगा बोला ना मा, एक दिन में लोटा हूंगा अरे पर दुकानपूर जा की रहा यह तो बता की जा कोई काम है माँ, हमारा मतलब है काम मिलने की उमीद है माँ हम लौट के सब कुछ बताते हैं न आपको, अब आशीरवा दीजिए क्या काम था, किस काम की बात कर रहा था, कुछ भी नहीं बताया उसने जी नहीं, हमने बहुत पूछा, लेकिन उसने बताये हैं नहीं जी, यह हमारी दुकान की यह, अच्छे यह बताईए, यह किस ने खर दी और कब खर दी एक मिनूट, यह तो हाइगरेट के नितल है, हम भीना डीटेल यह इसे नहीं बेचते, चेक कीजिए जी यह देखिए, तेरा एप्रिल सुबह साड़े गारा बजे, पंकज के पिता ने शिकायत दर्श करवाई 14 अप्रैल को, कजेंदर को अपने भाई आशितोस की बाड़ी मिली सर कहीं है, आपसी साठ हाट का मामला तो नहीं है, मतलब पंकज ने पहले जूर्म किया, फिर उसने अपने परिवार वालों को बताए, और फिर पंकज के परिवार वालों ने पंकज की मिसिंग कंप्लेंद दर्श करवा दी एक काम करो, पंकज की पिता चंदरभान के फोन रिकाउड निका दो, हो सकता है, पंकज ने ने किसी अंजान नंबर से फोन किया, यहां कुछ तो गडबड चल लगी, पंकज के खर पर ने करानी रखो, हो सकता है, वो रात के अंधेरे में उनसे मिल ले आ, जी हो जाएगा, यह देखिए, लाइसेंस का जरोक्ष लेकर हम रख लेते हैं, यह 13 अप्रेल सुभा 11 बजे की खरीती है, पंकज सिंग, निवासी करम, जी, आसंतोष, बोल, सब, वो एसी 13 अप्रेल को सुभा 11 बजे, कानपूर के दूगा केमिकल से पंकज सिंग ने खरीता, ठीक है, 11 बजे, कानपूर से एसेट करीता था, और 13 अप्रेल को ही सुभे 11 बजे, पंकज की पिताजी ने यहाँ थाने में उसकी कंप्लेंदर्ज करा दे, सब कुछ बड़ी सोची समझी सार जी के ताहित किया गया, पर क्यों, किसली है, सर कहीं है, उस लड़की का मामला तो नहीं, जिसका जिकर आस्तो उसका दोस्त संजु नम से किया था, सर उसकी गर्ल्फ्रेंड थी, जिससे वो शादी करने वाला था, मामला थोड़ा पेचीदा है, लेकिन उसका कोई ना कोई ताहलुक उसकी पुरानी बास से, नाम शोर, हमें इसका कोई ना कोई सुराग, यहीं विर्चा मुट्र। यहीं के क्यांव थी, पाय का उसका गर छुम से का भीज़ एको चा उसकी जिलित नाफ DR. अimana काष्डिय का मामल विर्णविम झाल क्यों झाल रह वो एड़ है रहाँ अहाँ पाल क्योंडे अघक मर्फोब Krत रहाँ घे ने लग चामज वर्चनाज़ आशुतोष प्रसाद का अंतिम संसकार कर दिया गया लेकिन पंकज सिंग जिस पर इस अपरात को अंजाम देने का पूरा शक्त था उसकी कोई खबर नहीं थी वो लापता था और फिर एक ऐसी जानकारी मिली जिसने आशुतोष हत्याकांड की जांच को एक नई रफ्तार दे दी पंकज की पिता चंदरभान सिंग के फोन रिकोर्ड्स में कोई खटकने वाली बात नहीं मिली सथ कानपूर से किसी अन्जान नंबर से की कॉल नहीं सथ, पंकज का फोन अभी भी बंद है, कोई मूमेंट नहीं दिखा रहा है आना तुलाल बोलो साब ये पंकज तो अभी तक अपने घर के आसपास नजर नहीं आया है उसके माबाप की कोई ऐसी हरकत जशक पैदा करे? नहीं साब ऐसा कुछ भी नहीं है पंकज का कोई आता पाता? नहीं साब बस गायब है और साब एक बात और क्या? कोई और भी गायब है कौन? इसी गाउं की एक लड़की रश्मी चोहान वो भी गायब है रश्मी चोहान कौन है ये रश्मी चोहान? मेहंदर वो गुसम चोहान की बेटी है सागर चोहान की बड़ी बहन है और पुलिस कौंस्टेबल बिर्जेज चोहान की चोटी बहन है कहा गई है? किसी को कुछ पता नहीं था अंकर गाइब है और एक लड़की भी गाइब है रश्मी चोहान तरी रश्मी चौहान कहीं वही लड़की तो नहीं जिसकी बाद आशुतोस के दोस्त संजु ने की थी बेबी जी रश्मी कहा है रश्मी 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 कहा है वो अपने बड़े भाई ब्रिजेश के साथ की है ब्रिजेश वो जो पुलिस में है कहा है पता नहीं किसी रिष्टेदार के यहां है आपकी बेटी इतने दिनों से घर से बाहर है आपको पता नहीं किस रिष्टेदार के यहां गई है क्या चुपा रहे हैं बोलिए कुछ नहीं चुपा रहे हैं साब छुपा पाएंगे भी नहीं वह जहां भी होगे हम ढूंड निकालेंगे यह मत समझेएगा कि प्रिजेश पुलिस वाला है तो हम नर्मी बरतेंगे प्रिजेश को फोन लगा उचीगा बुजी हां सागर बोलो भाया पुलिस आइटी घर पे रश्मी के बारे में पूछ रहे हैं तुमने के जवाब दिया बापुजी ने कहा है कि आप उसे किसी रिष्टेदार क्या ले गए ठीक है चिंता मत करना प्रिजेश ने पिछले साल ही कॉस्टेबल के तोर पे जोइन किया है इस पूरे मामले से ब्रिजेश का कोई ना कोई तालक जरूर अश्टोष की हत्या पंकज का भाग जाना और रश्मी का गाइब होना सर कहीं है कोई घरेलू मामला तो नहीं है आई मीन ओनर किलिंग टाइप इस मामले की कडियां भी ने मिल लएंगे इस ब्रिजेश ने अब तक जरूर कोई सॉलिट सा बहाना तयार कर लिया होगा देखते हैं लेकिन सबसे पहले हमें ये पता लगाना है कि ब्रिजेश की बह ककताै हमारे कशी रिश्ट्यदार के गहारे किस रिश्ट्यदार के हा हमारे धूर के रिश्ट्यदार कहां कोई नाम पता तो होगा उनका बदो हमेद केवल सिंह जी है वह हमारे धूर के चा Courts हैं उनका फोन नमर दीजिए वह बहुत बुड़े हैं फोन नहीं रखते आपकी वहन रश्मी के पास तो फोन होगा उनका नमर दीजिए हम जब घर से निकले तो वह अपना फोन घर पर बूल गई थी आपके तूर के रिष्टेदार हैं इनका अट्रेस पताईए रश्मी चाहन है रश्मी चाहन है रश्मी चाहन मुझे दो से देखे वे भी कहीं साल हो गए है मैंने बोला ना आपको रश्मी यहां नहीं आई है देखे आपके बतीजे बिजेश चाहन का कहना है कि वो रश्मी को यहां छोड़के गया है क्यों अचानक बेवजा उसे यहां छोड़कर जाएगा वो यहां नहीं आई है जद सास्टारोबकर वोड़के दोड़के गी धूकर से अवोड़के का सदस्टार उपर्ण 2방 — जеш टब Напрाइभ लिए्ला को भी पीन आई का सबस्त नहीं से दया तुम्हारे फोन रिकार्ड्स बताते हैं कि तुम 10 अप्राइल को करमपुर गाउं में थे तुम पुलिस फोर्स में हो इसलिए ये बात तो अच्छी तरह से जानते होगे कि अपराद को छुपाना ना ममकिन है हम कि छुपाएंगे सर, हमने कोई अपराद नहीं किया लेकिन हमें पूरा यकीन है कि तुम इस अपराद में शामिल होगा तुम्हारी बेहन रश्मी गाइब है तुम उसका पता बताने में पुलिस को गुमरा कर रहे हो हमें इस बात की भी पूरी खबर है कि तुम आशुतोष और पंकज एक ही गाउं के और बच्पन के दोस्त है इसलिए आशुतोष के कतल में तुम्हारे हाथ होने की पूरी पूरी पसिबिल्टी है प्रश्मी कहा है पंकज कहा है बोला प्रजेश हमें नहीं पता सर आशुतोष को किसने मारा आशुतोष को किसने मारा पुलो अंकर सिंग ने आशुतोष को मारा है सर इंक दर हमें नहीं पता की पंकज कहा है और दो नहीं को यह पता है की हमारी बहन डिस्ट्मी का पर है घ्र में बस इतना पाता है की आशुतोष को किसने मारा था तो मैं कैसे पता कि आशुतोष को पंकज ने मारा था पंकज को आशुतोष को मारने के लिए हम यह ने कहा था अब रश्मिक लाश का तो मैं मतशनी को तो आशुतोष के लाशँ पिंदाओ ने कहा था प्रिजेश चाहान ने अपने बच्पन के दोस्त आशुतोश को अपने एक दूसरे दोस्त पंकच के हाथों क्यों मरवा डाला आशुतोष के कॉलेज के दोस्त संजु का इसमें क्या हाथ था क्या आशुतोष का भाई गजेंदर प्रसाद भी इसमें किसी तरह से शामिल था उपर उपर से ही एक ऑनर किलिंग का मामला लग रहा था लेकिन इसके आसपास का मकर जाल गहराता जा रहा था जैसे जैसे जाँच आगे बड़ी कई चौकाने वाली बाते बेपर्दा हुए पुलिस का सामना एक ऐसे शैतानी स्वांग से हुआ जिसने इस रची गई साजिश की और कई परते खोल दी कल रात हम आपको दिखाएंगे इस बेचीदा हत्याकान का दूसरा और आखरी भाग आपसे फिर मुलाकात होगी क्राइम पिट्रोल दस्तक में तब तक अपना खायल रखें, सुरक्षित रहें और सतर्क रहकर एक अच्छे नागरिक का फर्जदा करें जय है